जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर गिरजा कुमार माथुर जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कर लें, जहां पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। तो आप सेल्फ स्टडी क्लासेस आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और अपनी जो है तैयारी में लग जाइए। गिरजा कुमार माथुर जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पूछा है कि गिरजा कुमार माथुर का जन्म कब हुआ था, ये आपको यहाँ पर बताना है, जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। गिरजा कुमार माथुर का जन्म कब हुआ था, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है 1919 ईस्वी में। 22 अगस्त 1919 ईस्वी में गिरजा कुमार माथुर का जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है कि गिरजा कुमार माथुर की रचनाएं अज्ञेय के किस तार सप्तक में प्रकाशित हुई हैं, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, क्या होगा इसका सही आंसर, तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है यहाँ पर कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो एक है वह आपका राइट आंसर है, यानी कि तार सप्तक, प्रथम तार सप्तक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है गिरजा कुमार माथुर ने प्रारंभ में किस भाषा में कविता लिखना शुरू किया था? खड़ी बोली, ब्रजभाषा, संस्कृत, उर्दू, ये चार विकल्प हैं आपके। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कि गिरजा कुमार माथुर ने प्रारंभ में किस भाषा में कविता लिखना शुरू किया, तो आपका सही आंसर है ब्रजभाषा। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार पूछा गया है आपसे यहाँ पर, गिरजा कुमार माथुर का प्रथम काव्य संग्रह माना जाता है, कौन सा माना जाता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। क्या होगा इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार है, महत्वपूर्ण है, और यहाँ पर सही आंसर है मंजीर। मंजीर इनका जो है प्रथम काव्य संग्रह माना जाता है। विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। गिरजा कुमार माथुर का प्रथम काव्य संग्रह मंजीर कब प्रकाशित हुआ था? ये प्रकाशित बताना है उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इकतालीस कब प्रकाशित हुआ था? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी 1941 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छह पूछा है गिरजा कुमार माथुर को साहित्य अकादमी पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था गिरजा कुमार माथुर जी को कब मिला था? तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे, विकल्प नंबर एक सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है गिरजा कुमार माथुर को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? मैं हूं वक्त के सामने, या भीतरी नदी की यात्रा, शिलापंख चमकीले धूप के धान। क्वेश्चन नंबर सात है और सात का राइट आंसर है मैं हूँ वक्त के सामने, इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था गिरिजा कुमार माथुर जी को। गिरिजा कुमार माथुर के प्रथम काव्य संग्रह मंजीर में भूमिका किसने लिखी थी? भूमिका किसने लिखी थी ये बताना है, निराला ने, नागार्जुन, पंत ने या प्रसाद ने। क्वेश्चन नंबर आठ है और आठ का सही आंसर है जो भूमिका लिखी थी वह निराला जी ने लिखी है, तो विकल्प नंबर एक सही आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ है, गिरिजा कुमार माथुर का लोकप्रिय नाटक कल्पांतर कब प्रकाशित हुआ था? कल्पांतर ये आपको बताना है, इनका महत्वपूर्ण लोकप्रिय नाटक माना जाता है कल्पांतर, और इसका आपके लिए प्रकाशन बताना है तो आपका राइट आंसर है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गिरिजा कुमार माथुर का प्रसिद्ध काव्य मैं हूँ वक्त के सामने कब प्रकाशित हुआ था? क्वेश्चन नंबर दस है और दस का राइट आंसर बताना है और दस का सही आंसर क्या होगा? गिरिजा कुमार माथुर का प्रसिद्ध काव्य मैं हूँ वक्त के सामने कब प्रकाशित हुआ था? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ नब्बे, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा है, गिरिजा कुमार माथुर का जन्म कहाँ पर हुआ था? गोकुलपुरा आगरा उत्तर प्रदेश में, अशोकनगर ग्वालियर मध्य प्रदेश में, या झगरपुर उन्ना उत्तर प्रदेश में, सिवान कला बलिया उत्तर प्रदेश में। तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था ये पूछा है, तो आपका राइट आंसर है गोकुलपुरा आगरा उत्तर प्रदेश आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, गिरिजा कुमार माथुर की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई? इनकी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर हुई ये आपके चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं, झांसी, मथुरा, जबलपुर, रतलाम। तो आपका सही आंसर है झांसी, आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल सही। गिरिजा कुमार माथुर ने स्नातकोत्तर एम ए की उपाधि किस विषय से प्राप्त की थी? हिंदी, बंगला, अंग्रेजी, उर्दू। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का सही आंसर है, क्या है राइट आंसर? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है अंग्रेजी आपका सही आंसर होगा। नई कविता में सर्वश्रेष्ठ रोमानी कवि कौन माने जाते हैं? गिरिजा कुमार माथुर, प्रभाकर माचवे, भारत भूषण अग्रवाल, नेमी चंद्र जैन। तो चौदह का सही आंसर है आपका यहाँ पर गिरिजा कुमार माथुर। ये जो है नई कविता में सर्वश्रेष्ठ रोमानी कवि माने जाते हैं गिरिजा कुमार माथुर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इनमें से कौन सा काव्य गिरिजा कुमार माथुर का नहीं है? नाश और निर्माण, कवि के बंधन, साक्षी रहे वर्तमान या धूप के धान। तो कौन सा काव्य यहाँ पर बताना है गिरिजा कुमार माथुर का नहीं है? तो छवि के बंधन आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सोलह पूछा है, इनमें से कौन सा काव्य गिरिजा कुमार माथुर का नहीं है बताइए। शिलापंख चमकीले ये तो है, भीतरी नदी की यात्रा ये भी है, पृथ्वी कल्प ये भी है, लेकिन कागज के फूल ये नहीं है। तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कि छाया मत छूना कविता के रचयिता कौन माने जाते हैं? छाया मत छूना कविता के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? बी, यानी कि गिरिजा कुमार माथुर आपका सही आंसर होगा। तो बिल्कुल सही यहाँ पर अपन ने देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर गिरिजा कुमार माथुर जी के से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। और कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। इनका जन्म 1919 में इनका जन्म हुआ था और इनका निधन हुआ था उन्नीस सौ चौरानबे में। तो ये आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे गिरिजा कुमार माथुर से। तो सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कर लें, जहां पर हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आपके लिए यहां पर उपलब्ध है। हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए यहाँ पर बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। तो प्ले स्टोर पर जाइए, सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।